हलो नमस्ते दोस्तों यह हैं उमारे गाउं का मंदिर जिसमें भोती खुबशुर्थ पेड़ पोदे यहां पर कि चरुतरप इतने बड़े पेड़ोस के कि मंदिर बार से दिखाई नहीं देता अंदर से बहुत ही खुबसुरुत मंदिर है यह गोगा पिर की अपर मंडी है उसके साथ में सिधाय दोना है बावा मखनपूरी का मंदिर का यहां पर यह सिविलिंग रखा गया है और यहां प सब्सक्राइब में मैंने लगाया था और यह बहुत ही तेजी से बढ़ रहा है इस तरीके से कुछ दिनों में के बराबर हो जाएगा साइड वाले में और से कुछ टाइम पहले गाउं में एक भी बड़ नहीं था सबसे पहला जो गाउं में बड़ लगाया गया था वो यह ही है कि अगर एक बड़ लग गया तो इसकी कोई उमर नहीं है आगे से आगे नहीं जड़ बनाता जाएगा और अपना आगार बढ़ाता जाए गए इसलिए आप भी अपने गाउं में मंदीर में स्कूल में जहां पर भी सारवजनिक स्थल है वहां पर अपने हाथों से बड़ लगा सकते हैं पीपड जिसकी उमर और यह देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है मंदीर गरामबाशी हर टाइम बहुत अच्छा जान रखते पेटपोदों का और में भी बहुत अच्छी साफ सभाई प्रविश्यस ध्यान है यहां पर सामने आपको दिख रहा है जो उगा महारजी की तस्वीर आपको दिख रही है गोड़े पर अच्छी तरीके से आप अपने स्कूल में मंदीर में पेटपोदे लगागे उसकी खुबसूरती को बढ़ा सकते हैं और परियावन को सुच्छ रेने में अपना बहुत अच्छा ही गदान दे सकते हैं यह मंदर के साथ में जस्ट मंदर के पिछे यहां पर बहुत ही बड़ा जोड है गाओं का और कुछ टम पहले इसमें पानी नहीं रहता था बारिस का भी बहुत कम जमा होता था और अब भी यह सुखा ही है लेकर गर्मियों में नजदीक बनी डिग्गी में यहां पर पान डाल देते हैं इसमें पूरे में जोड के अंदर और यह उस तरी के साब नई मिट्टी जो देख रहे है वहां से बारिस का पणी कठा होता है और शामने जो आपको नाली दिख रही है सिम्टिड वहां से डि टлять कि था खान प्सको जाथ जो वहां से रहे हैं जो आपको वहां सिर्धे से प्सकी जो